रानी मुणी मसिन और कशोक चत्रदिर्पूर टाटा चार कर देखिए अज हम लग भाजाल पूर पूंचे हैं और मसिन को सेटिंग करने के बार हम लोग चालू कर रहे हैं पिंटो जी कुछ बली मुड़ी कैसा बन रहा है बहुत बढ़ यहां सफेद बन रहे हैं और सफेद बन रहे हैं कैसा चल रहा है और मसिन में कुछ तुरूटी है तो बोलिया हम लोग इसको सुधार करेंगे कोई चीज का प्रबलोम है मसिन में हमें लोग सेटिंग कैसे के हैं मसिन हिल रहा देखिया ना नहीं नहीं हिल रहा ना मोटर कॉन सा कमपनी का है प्रम्टन का इसको जगा हम फिटिंग हुआ भागल पुर्वना है अभी हम लोग कितना मोड़ी बना है अभी एक कुंटल यानि के किंटल मोड़ी बना के अभी खताम हो रहा तो सब कुछ ठीक ठाक रहा ना कोई चीज का दिक्कत होगा तो क्या किजेगा मैंसिन में कुछ पी परभॉलम हो जाएगा तो क्या कीजेगा अम है को क्यों कि दिवाग नहीं soldiers जयदा दिवाग लगाना है रहा हम हैं विप प्रभॉलम होगा उसकेलिये हम ज़्यदा बड़ा प्रभॉलम होगा तो हम लोग आएगे आप छोटा मोटा प्रभॉम मिच है और भट्टी में आग बढ़ियां जल रहा है हम बोलेंगे बहिन वाला ही बालो युद्ध कीजेगा इसमें क्या होता है कि मोरी का क्वालिटी अच्छा होता है और यह जो पिंटु भाईया हम लोग का पहले पुन्या में कड़ाई में काम कर रहा था दो तिन साल काम कर चुका है इसी कारण पिंटु जी बहुत ही एक्सपेरेंस हुए है मोरी बनाने में और हमको जहां तक लगता है कि पिंटु को काम करने में दिखात नहीं होगा ठीक है और देख सकते हैं अप लोग मोरी का क्वालिटी और कड़ाई मसिन का मोरी जो रहा ना टेस्टिंग अच्छा रहाता है देखे इस वीडियो में किस परकार काम कर रहे हैं जिसको जहां प्रोब्लम होगा आप लोग देखके भी वीडियो को देखकर भी ठीक कर सकते हैं बहुत ही सिंपल सा मसिन है इसमें कुछ नहीं है और बहुत खुसी की बात है कि सुरू दिन में ही सो किलो मुड़ी हम लोग बनाएं और सो किलो मुड़ी बनने के बाद पचास किलो मुड़ी कस्टमबर के पास चला गया चला जा रहा है देख सकते हैं किस बरकार मुड़ी को टिकिंग करके स्टिलाइ महसिन से स्टिलाइ के अचार है तो ठीक है थेंक्यू धन्यवाद चलो पल्ट